नमस्कार दोस्तों, वीडियो में हम कर करने वाले हैं jharkhand police की जो वैकेंसीज आएंगी उसमें आपको दौड़ कितनी लगानी है, साथ ही साथ यहाँ पे आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, चेस्ट कितनी होनी चाहिए, आपकी उम्र कितनी होनी चाहिए और क्वालिफिकेशन, कई सारी डिटेल्स इस वीडियो में हम जानेंगे, शुरुआत करेंगे। उसके पहले इन आईडीज में मुझे आप फॉलो कर सकते हैं, टेलीग्राम Analyze4u आप सर्च करें, वहां पे आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलेगी। JSSC JE QUIZ में मैं झारखंड जीके की टेस्ट लेता हूं और jssc JE की भी टेस्ट लेता हूं, दोनों की टेस्ट लेता हूं, तो पुलिस वाले भी उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो शुरुआत करूंगा, सबसे पहले एग्जाम की फेज की जान लेते हैं कि आखिर फेज क्या होगा। देखिए, तीन या चार चरणों में यहाँ पे एग्जाम होने वाला है। बेसिकली तीन चरणों की हम बात करें तो किस तरह से एग्जाम होगी। सबसे पहले शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी, मीन्स आपकी दौड़ होगी, कितनी दौड़ होगी आगे हम बात करेंगे। उसके बाद ओएमआर सीट पे एग्जाम होगा और वो जो एग्जाम होगा उसमें क्या सिलेबस होगा उस पर हम चर्चा एक वीडियो में कर चुके हैं, डिटेल चर्चा। इस वीडियो को देखने के बाद उस वीडियो को आई आइकन में जाकर देख सकते हैं या लिंक में डिस्क्रिप्शन में कमेंट में भी डाल दूंगा, जाकर आप देख सकते हो। उसके बाद जो है एक चिकित्सीय जांच परीक्षा होनी है, तो मेडिकल टेस्ट होगा और वो कैसे होता है उसकी भी हम चर्चा आगे इसी वीडियो में करेंगे। तो शुरुआत करेंगे सबसे पहले जो पहला पोस्ट है वो है ग्रेजुएट लेवल। ग्रेजुएशन लेवल का जो एग्जाम होगा जिसको बोलते हैं एसआई Sub Inspector और हिंदी में कहते हैं पुलिस अवर निरीक्षक या उप निरीक्षक। तो ये जो है पोस्ट निकलती है जिसमें ये जो है पे स्केल होता है और वेतनमान होता है। साथ ही साथ यहाँ पे ग्रेजुएशन लेवल आपको यहाँ पे ग्रेजुएट होना जरूरी है। उसके बाद हम बात करें यहाँ पे कि न्यूनतम जो एज है ग्रेजुएशन लेवल की एसआई के लिए क्या होती है, तो 21 वर्ष जो है सबके लिए बराबर है, 21 साल आपकी एज होनी चाहिए। उसके बाद अधिकतम उम्र जो यूआर है, जनरल वाले हैं 26 साल और ओबीसी वाले वो 28 साल और एससी एसटी वाले 30 साल जो है होनी चाहिए। आप पूछोगे यहाँ पे सर ये क्या इसमें एज रिलैक्सेशन मिलेगा क्या, इसके चांसेस बहुत कम है जहां तक मुझे लग रहा है, 1-2 साल का यदि हो जाए तो हो जाए, अदरवाइज नहीं होने वाला। यहाँ पे इंटर लेवल की हम बात करें जिसे कांस्टेबल की इसमें पोस्ट निकलती है और इसमें न्यूनतम जो एज है वो 19 वर्ष होती है और जो अधिकतम एज है वो 26 वर्ष जो है यूआर के लिए और 31 वर्ष जो है एससी एसटी के लिए और महिला दोनों के लिए है यहाँ पे। और यहाँ पे जो ओबीसी हो जाएगा बीसी वन उसमें जो है 28 वर्ष और बीसी टू के लिए यहाँ पे आप देख रहे हैं, सॉरी यूआर के लिए अनारक्षित है पिछड़ा वर्ग और बीसी टू हो जाएगा और इसमें यूआर भी और जो महिला होंगी उसके लिए यहाँ पे 29 वर्ष एज होनी चाहिए। उसके बाद हम बात कर लेते हैं मैट्रिक लेवल की। मैट्रिक लेवल की भी निकलती है कभी कभी और यहाँ पे 18 वर्ष न्यूनतम एज होनी चाहिए और यहाँ पे जो यूआर के लिए है 25 वर्ष, अट्ठाईस, 18 वर्ष जो है सबके लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए। और जो रिजर्व कैटेगरी में है यहाँ पे लिस्ट मैंने दी हुई है, तो इस तरह से यहाँ पे होगी। यहाँ पे ईडब्ल्यूएस के लिए आ, हो सकता है कि इसमें कुछ छूट मिले, चांसेस कम है हालांकि, एज के लिए। हम आगे बात करें शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए, जैसे कि मैंने कहा यहाँ से आपका फ़ेज़ वन स्टार्ट होता है। शारीरिक दक्षता परीक्षा में आपकी दौड़ लगाई जाएगी और 60 मिनट में 10 किलोमीटर की दौड़ लगाई जाती थी और उम्मीद करते हैं यही दौड़ रखी जाएगी आगे भी। और हो सकता है कि इसमें थोड़ा बढ़ोतरी करके 11 किलोमीटर कर दिया जाए, हो सकता है ऐसा, ध्यान रखेंगे, क्या यही रखा जाए। और महिलाओं के लिए जो है 40 मिनट में 5 किलोमीटर की दौड़ की जाती है, इसमें भी कुछ बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। आगे हम बात करें कि ये सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए, क्योंकि अब क्या है, पहले क्या होता था कि इसमें सिर्फ पास करना होता था, ठीक है, मगर अब क्या है, इसी बेसिस पे आपको रिटर्न एग्जाम में बैठाया जाएगा, ठीक है। तो पहले रिटर्न नहीं होगा, पहले जो है आपका शारीरिक दक्षता परीक्षा होगी, मतलब पहले दौड़ होगी। तो इसमें आपको जितना जल्दी कवर करना है उसी लोगों को यहाँ पे मौका मिलेगा आगे रिटर्न एग्जाम में बैठने के लिए। शारीरिक मापदंड आगे हम लोग देख लेते हैं कि क्या होनी चाहिए। तो ऊंचाई आपकी होनी चाहिए 160 यदि आप यूआर हैं, उसके बाद अत्यंत पिछड़ा वर्ग है तो यहाँ पे न्यूनतम जो है इक्यासी होनी चाहिए यहाँ पे सीना जो है। उसके बाद अनुसूचित एस सी एस टी के लिए यहाँ पे 155 और 79, उसके बाद महिला जो है सभी कोटे के लिए यहाँ पे 148 होनी चाहिए। तो आगे हम बात कर लेते हैं चिकित्सीय जांच परीक्षा की। जैसा कि मैंने कहा, तो चिकित्सीय जो जांच परीक्षा होती है रिम्स में जनरली करवाया जाता है और कहीं भी हालांकि करवाया जा सकता है, उम्मीद है कि वहाँ हो सकती है। और ये चीज़ें आपकी नहीं होनी चाहिए, यहाँ पे नोट पढ़ लीजिए अच्छे से क्या क्या चीज़ें आपकी होनी नहीं चाहिए। और शारीरिक रूप से जो अशक्त और विकृत अभ्यर्थी होंगे वो नियुक्ति के पात्र नहीं होंगे। आगे हम लोग बात कर लेते हैं कि कौन सी एग्जाम निकलती है। देखिए, इंडिया रिजर्व बटालियन सामान्य आरक्षी प्रतियोगिता 2022 हो सकती है ये निकले में भी, ठीक है, क्योंकि ये पिछली बार 2017 में निकली थी और इसमें जो है इंटर लेवल मैट्रिक लेवल की एग्जाम थी, ठीक है, और इसमें बावन सौ वाला ग्रेड पे था। और आगे यदि हम बात करें तो जैसा कि मैंने कहा कि 2017 में जो है अवर निरीक्षक जो पोस्ट है वो ग्रेजुएट ग्रेजुएशन लेवल वाला था। रेडियो ऑपरेटर भी निकलता है, तो रेडियो ऑपरेटर में जो है आपको इंटर होना चाहिए। तो यहाँ पे कौन सी पोस्ट निकलेगी ये तो बताया नहीं जा सकता। तो jharkhand police की एसआई की पोस्ट बहुत ज़्यादा उम्मीद है और इंटर लेवल की दरोगा की पोस्ट भी उम्मीद है। तो यहाँ पे ऑलरेडी मैंने बता दिया कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। और एक भी मैं वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें आप कैसे दौड़ की तैयारी करेंगे उसकी हम चर्चा करेंगे।